मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. पटाखा फैक्ट्री में धमाका होने की खबर सामने आ रही है। उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले के तरबगंज थाना क्षेत्र में रविवार दोपहर एक अवैध पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट हो गया। इसमें दो लोगों की मौत हो गई है, जबकि पांच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। सूचना मिलते ही पुलिस पहुंच गई है और घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। यहाँ तीन घायल युवकों की हालत नाजुक बनी हुई है। पुलिस पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट से जुड़े साक्ष्य जुटा रही है, साथ ही इसे कौन चलाता था इसके बारे में भी छानबीन की जा रही है। घटना रविवार दोपहर के वक्त में हुई है। आपको बता दें कि बेलसर डीहा गांव में एक मकान में अचानक धमाका हुआ। मौके पर चीख पुकार मच गई। धमाका इतना ज़बरदस्त था कि आसपास के मकानों पर भी इसका असर पड़ा है। जब गांव के लोग घटनास्थल पर पहुंचे थे, वहां कई युवक घायल पड़े हुए थे। इन्हें तत्काल अस्पताल पहुंचाया गया, जहां दो युवकों को मृत घोषित कर दिया गया है, जबकि पांच लोग घायल हैं। जिला अस्पताल में इनका इलाज किया जा रहा है। इधर सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुंच गई है और पुलिस इस अवैध पटाखा फैक्ट्री को कौन चला रहा था इसकी भी जांच पड़ताल की जा रही है। साथ ही बताया जा रहा है कि दीपावली का त्यौहार आने वाला है और पटाखा फैक्ट्री जो है अवैध रूप से चलाई जा रही थी। सात से आठ लोग यहां पर काम कर रहे थे, इस तरह की जानकारी फिलहाल सामने आ रही है। पुलिस ने बताया कि घायलों को उपचार के लिए भेजा गया है। वहीं घायलों में तीन युवकों की हालत चिंताजनक बनी हुई है, जबकि दो लोगों की मौत की खबर सामने है।
देखिए, आज दिनांक सात अक्टूबर को थाना तरबगंज पुलिस को सूचना प्राप्त हुई कि बेलसर गांव में करीब एक बजे एक बंद पड़े घर में कुछ लोग बैठकर अवैध रूप से पटाखा बना रहे थे, जिसमें एक विस्फोट हो गया। उसमें कुल पांच लोग के घायल होने की सूचना पुलिस को प्राप्त हुई, जिस पर तत्काल स्थानीय पुलिस एवं उच्चाधिकारियों द्वारा मौके पर पहुंचकर घटनास्थल निरीक्षण किया गया। घायलों को तत्काल उपचार हेतु सीएचसी भिजवाया गया, जहां से चार लोगों को जिला अस्पताल रेफर किया गया और जिला अस्पताल पहुंचकर उपचार के दौरान दो लोगों की इसमें मृत्यु हो गई। शेष का इलाज अभी चल रहा है। मौके पर ही डॉग स्क्वाड और फील्ड यूनिट को भी बुलाया गया है। यहाँ साक्ष्य संकलन की कार्रवाई चल रही है और थाना तरबगंज पुलिस द्वारा इसमें प्रकरण में जांच की जा रही है और फारूक का ये घर बताया जा रहा है। इस प्रकरण के संबंध में जांच कर अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जाए।